हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर एक marriage की timing करेंगे और हम यूज़ करने वाले हैं Parashari, Jaimini and KP astrology. Astrology की करीब करीब सभी विधाओं को इस पर्टिकुलर कुंडली पर लगाकर हम timing of marriage करेंगे। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए। जो भी लोग एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं उनको इससे बेटर कोई भी मौका नहीं मिल सकता। आप बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियोस देखते हो, मगर इस तरीके से मैं आपके सामने बिल्कुल इसको लाइव प्रेडिक्ट कर रहा हूँ। मैं रीजनिंग भी दूंगा कि कौन सी चीज़ मैं किस तरीके से देख रहा हूँ। शुरू करते हैं हम। सबसे पहले नेटिव का डेट ऑफ बर्थ है twenty first June nineteen ninety five. Time of birth है six twelve A M, Solapur, Maharashtra. ये मैंने इनका बर्थ चार्ट लगाया हुआ है, डी वन चार्ट, और ये नवांश चार्ट है। तो marriage की timing में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है प्रॉमिस, कि कुंडली के अंदर marriage का प्रॉमिस भी है या नहीं। तो सबसे पहले मैं देखता हूँ नेटिव की ये लग्न है थ्री साइन की, और लग्न के अंदर सूर्य आकर बैठ गए हैं। और इसके बाद हम देखते हैं तो लग्न पर कोई एस्पेक्ट है क्या है। यदि हम यहाँ पर ध्यान से देखें, नहीं तो सैटर्न एस्पेक्ट कर रहा है, नहीं मार्स एस्पेक्ट कर रहा है, और सूर्य यहाँ पर आकर बैठे हुए हैं, तो कोई उतना खराब नहीं है, क्योंकि इसका लग्न लॉर्ड मरकरी है, उसका मित्र होता है मरकरी का सूर्य है, तो मित्र ही यहाँ पर आकर बैठा हुआ है, तो लग्न उतनी खराब नहीं है। अब मैं आ जाता हूँ लग्न लॉर्ड पर। तो नेटिव का लग्न लॉर्ड चला गया है बारहवें भाव के अंदर। बारहवें भाव के अंदर नेटिव का जब भी लग्न लॉर्ड होता है तो ये फॉरेन का एक कॉम्बिनेशन होता है, ऐसा नेटिव बाहर जाकर रहता है, आइसोलेशन का एक कॉम्बिनेशन होता है। मगर यहाँ पर ये मरकरी जाकर बैठ गया है वीनस के साथ, जो कि अपने ही साइन में है फिफ्थ लॉर्ड के साथ। तो फिफ्थ लॉर्ड भी यहाँ बारहवें भाव में है, तो वैसे तो एक कॉम्बिनेशन बनता है कि नेटिव अपने नेटिव प्लेस से कहीं दूर जाकर स्टडीज करेगा, पढ़ाई करेगा, इवन फॉरेन लैंड में जाकर भी पढ़ाई कर सकता है। अब मुझे नहीं पता नेटिव ने पढ़ाई की है नहीं की है, but this is a very strong combination कि जिसके अंदर वो नेटिव अपने नेटिव प्लेस से दूर जाएगा, डिस्प्लेस होगा और वहाँ जाकर पढ़ाई भी कर सकता है। तो लग्न लॉर्ड एक्चुअली अपने मित्र की राशि में है और उसी मित्र के साथ बैठा हुआ है। बारहवें भाव में प्लेसमेंट उतना अच्छा नहीं होता, मगर क्योंकि वो मित्र राशि में और मित्र प्लेनेट के साथ बैठा हुआ है तो मैं उसको बिल्कुल बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं मानकर चलूँगा। <coughs> एक्सक्यूज मी। तो लग्न नेटिव की न्यूट्रल ही हम कंसीडर करके चलेंगे, कोई बहुत स्ट्रोंग नहीं है। अब क्योंकि marriage की बात कर रहे हैं तो अब सेवेंथ हाउस पर पहुंचना जरूरी है। सातवां भाव, सातवें भाव की स्थिति देख लेते हैं। तो सेवेंथ हाउस को यहाँ पर सन और सैटर्न देख रहा है।
दो मैलिफिक प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहे हैं, दो मैलिफिक प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहे हैं तो वो आपको बता रहे हैं कि यहाँ पर सैटर्न का एस्पेक्ट है, इसलिए डिले इन marriage को ये इंडिकेट कर रहा है। सन भी उसको एस्पेक्ट कर रहा है तो ये भी एक तरीके से मैलिफिक इन्फ्लुएंस डाल रहा है सातवें भाव के अंदर। फर्दर हम आ जाते हैं सेवेंथ लॉर्ड की बात कर लेते हैं। सेवेंथ लॉर्ड छठे भाव के अंदर चला गया और उसको मार्स एस्पेक्ट कर रहा है, साथ साथ में मगर उसको मरकरी और वीनस भी एस्पेक्ट कर रहे हैं, तो दोनों एस्पेक्ट कर रहे हैं। Seventh lord in sixth house aspected by Mars, Mercury and Venus. तो इसका प्लेसमेंट बहुत अच्छा नहीं है सेवेंथ लॉर्ड का, मगर चलो इसको दो बेनिफिक प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहे हैं, इसलिए मैं इसको बहुत बुरा भी नहीं मानकर चलूंगा। Placement is not good, but दोनों बेनिफिक प्लेनेट देख रहे हैं तो as a seventh lord placement खराब है, एस्पेक्ट की वजह से वो थोड़ा इंप्रूव हो गया। अब हम देख लेते हैं कारका ऑफ marriage वीनस। तो शुक्र बारहवें भाव के अंदर चला गया और यहाँ पर इसको सैटर्न एस्पेक्ट कर रहा है, मरकरी के साथ कंजक्टेड है। तो देखिए इस पर शुक्र पर दो एन्यूज मतलब नपुंसक ग्रहों का असर है। शनि देख रहा है जो कि नपुंसक ग्रह है और मरकरी इसके साथ प्लेस्ड है, वो भी नपुंसक ग्रह है। तो दो नपुंसक ग्रहों का इस पर वीनस के ऊपर इन्फ्लुएंस है। अब हम देखते हैं इन सारी चीजों को ध्यान से। इन्फ्लुएंस ऑफ सैटर्न है सेवेंथ हाउस पर, यहाँ पर मून और सैटर्न का कंजंक्शन है, वीनस मरकरी का कंजंक्शन है बारहवें भाव में। वीनस मरकरी का कंजंक्शन मैं आपको एक सूत्र दे रहा हूँ, दूसरे भाव में, पांचवें भाव में, नौवें भाव में, बारहवें भाव में और सातवें भाव में जब भी कंजंक्शन होता है वो marriage को डिले करता है, marriage में प्रॉब्लम करता है। वन मोर थिंग, यहाँ पर जो सेवेंथ लॉर्ड है वो जुपिटर है, वो रेट्रोग्रेड है। सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर रेट्रोग्रेड है। ये सारे कॉम्बिनेशंस आपके डिले इन marriage को इंडिकेट कर रहे हैं। डिले को कौन कौन सा कॉम्बिनेशन इंडिकेट कर रहा है? सैटर्न सातवें भाव को देख रहा है, मून और सैटर्न का कंजंक्शन है तो वो भी डिले इन marriage को इंडिकेट करता है। वीनस मरकरी कंजंक्शन बारहवें भाव में है, वो भी डिले इन marriage को इंडिकेट कर रहा है। सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर इंडिकेट कर रहा है delay in marriage. D nine chart के अंदर अब हम आ जाते हैं। तो seventh house D nine chart का राहु केतु एक्सिस पर है। marriage के इवेंट के लिए राहु केतु एक्सिस कोई बहुत खराब नहीं होता, केवल वो इंडिकेट करता है अनकन्वेंशनल अनट्रेडिशनल marriage को। यहाँ पर सेवेंथ लॉर्ड को देख लेते हैं, वो है मरकरी। तो सेवेंथ लॉर्ड मरकरी फिर छठे भाव में चला गया डी नाइन के अंदर भी, मगर ये मित्र राशि में है, फ्रेंड साइन के अंदर है जैसे पहले था, और इसको यहाँ पर सन और जुपिटर दो देख रहे हैं, सूर्य और जुपिटर यहाँ पर इसको एस्पेक्ट कर रहे हैं। सेवेंथ हाउस की यदि मैं बात करता हूँ तो seventh house is aspected by moon, इसको मून एस्पेक्ट कर रहा है और राहु केतु एक्सिस पे है। तो राहु केतु एक्सिस एक अनकन्वेंशनल टाइप marriage को इंडिकेट करेगा। डी वन चार्ट को यदि मैं और एनालाइज करता हूँ डी वन चार्ट को, तो यहाँ पे फिफ्थ और सेवेंथ लॉर्ड को यदि देखिए, फिफ्थ लॉर्ड वीनस है और सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर है, दोनों एक दूसरे को म्यूचुअल एस्पेक्ट कर रहे हैं। मतलब फिफ्थ लॉर्ड सेवेंथ लॉर्ड को देख रहा है और सेवेंथ लॉर्ड मतलब वीनस और जुपिटर, फिफ्थ लॉर्ड वीनस है और सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर है, दोनों एक दूसरे को म्यूचुअल एस्पेक्ट कर रहे हैं। डी नाइन चार्ट के अंदर यदि मैं चला जाता हूँ तो सेवेंथ एंड नाइन्थ लॉर्ड को यदि मैं देखता हूँ, सेवेंथ लॉर्ड मरकरी है और नाइन्थ लॉर्ड सन है, दोनों आपके एक दूसरे को फर्दर एस्पेक्ट कर रहे हैं इसके अंदर भी। तो ये some kind of love marriage को भी इंडिकेट करता है। अब marriage का प्रॉमिस बनता है या नहीं बनता है, सबसे पहले मैं ये चीज देखता हूँ। तो marriage का प्रॉमिस यहाँ पर देखिए, जो डी वन चार्ट के अंदर शुक्र है वो ओन राशि में है, तो वो उतना ज्यादा खराब नहीं हुआ, हालाँकि उसको सैटर्न एस्पेक्ट कर रहा है, तो डिले इन marriage को इंडिकेट करता है। सैटर्न कभी भी marriage को डिनाइल नहीं करता, सैटर्न डिले इन marriage को इंडिकेट करता है। इसी तरीके से यदि मैं वीनस की स्थिति आकर देख लूं डी नाइन चार्ट के अंदर, तो भी वो अपनी मित्र राशि में बैठा हुआ है, केंद्र में बैठा हुआ है, तो वो marriage को यहाँ पर भी डिनाइल नहीं करेगा। इसी तरीके से सेवेंथ लॉर्ड सिक्स्थ हाउस के अंदर चला गया, तो वो सेवेंथ लॉर्ड सिक्स हाउस में है मगर वो ओन फ्रेंड साइन के अंदर है। इसी तरीके से डी वन चार्ट के अंदर भी मैं देखता हूँ तो सेवेंथ लॉर्ड सिक्स हाउस में है, तो सेवेंथ लॉर्ड सिक्स हाउस में marriage को डिनाइल नहीं करता, मगर वो किसी न किसी तरीके का एक डिस्प्यूट क्रिएट कर देता है marriage के अंदर, या आफ्टर marriage इवेंट में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो यहाँ पर डिनाइल ऑफ marriage नहीं है, और डिनाइल ऑफ marriage नहीं होने की वजह है कोई भी हाउस इतना बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से एफ्लिक्टेड नहीं है। सेवेंथ हाउस यहाँ बैडली एफ्लिक्टेड नहीं है, हालाँकि उसको सन और सैटर्न एस्पेक्ट कर रहे हैं, मगर उतना एफ्लिक्ट नहीं है, सन अपनी फ्रेंड साइन को एस्पेक्ट कर रहा है। तो marriage का प्रॉमिस इस कुंडली के अंदर नजर आता है। अब हम बात कर लेते हैं कि marriage कब हो सकती है, नहीं हो सकती है। तो आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा, मैं महादशा को इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता। सबसे पहले मैं डी वन कुंडली से देखना चाहता हूं कि कौन-कौन सी दशाएं क्वालिफाई करती है marriage के लिए। तो जो सूत्र है मेरा वो है पहला भाव, सातवां भाव, बारहवां भाव, इन भावों के लॉर्ड की दशाओं में marriage हो सकती है। तो फर्स्ट भाव के अंदर थ्री साइन है, उसका लॉर्ड मरकरी हो गया। सातवें भाव के अंदर नाइन साइन है, उसका लॉर्ड जुपिटर हो गया, और बारहवें भाव के अंदर टू साइन है, उसका लॉर्ड वीनस हो गया। इन तीनों की दशाओं में marriage हो सकती है। वीनस नेचुरल कारक है तो उसकी दशा में भी हमेशा marriage हो सकती है। यहाँ पे तो वैसे ही वीनस आ गया है, वरना वीनस को भी हम ऐड कर लेते।
राहु और केतु के बारे में मैं बता देता हूँ कि जो ये तीन लॉर्ड आए आपके, मरकरी, जुपिटर और वीनस, यदि इनमें से किसी की भी राशि में राहु केतु चले जाते हैं तो वो भी क्वालिफाई कर देते हैं marriage कराने के लिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि राहु वीनस की राशि में राहु का डिस्पोजिटर वीनस है, तो राहु भी यहाँ पर marriage करा सकता है। तो इस पर्टिकुलर कुंडली में marriage कराने के लिए जो चार दशाएँ क्वालिफाई करती हैं, वो दशाएँ क्वालिफाई करती हैं मरकरी की, जुपिटर की, वीनस की, राहु की। मैं सूत्र अब फिर रिपीट कर रहा हूँ, फर्स्ट लॉर्ड, सेवेंथ लॉर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड की दशा में marriage होती है। वीनस की दशा भी marriage को क्वालिफाई करती है। राहु और केतु भी marriage करा सकते हैं यदि वो फर्स्ट लॉर्ड, सेवेंथ लॉर्ड या ट्वेल्थ लॉर्ड की राशियों में है। नेटिव ने मेरे पास अप्रोच किया था नाइन्थ अप्रैल 2024 को, तो मैं उसके आसपास के पीरियड पर ही इसको कुंडली को एनालाइज करूंगा फर्दर। तो नाइन्थ अप्रैल 2024 के आसपास जो इनकी महादशा चल रही थी वीनस की चल रही थी, 5 अप्रैल 2017 से लेके 5 अप्रैल 2037 तक। आपको पूरा सीखने के लिए मिलेगा। मैं एक एक स्टेप आपको बता रहा हूँ, पूरी कुंडली किस तरीके से एनालिसिस की जाती है, किस तरीके से टाइम किया जाता है, मैं कंप्लीट यहाँ पर बताने वाला हूँ। पूरा मैं अपना माइंड के अंदर मैं क्या रीड कर रहा हूँ वो भी आपको बता रहा हूँ। तो अब यहाँ पर ये वीनस की दशाओं के अंदर ही आप अंतरदशाएं देखिए। तो अंतरदशाएं देख ली मैंने, तो यहाँ पर ये five four two thousand twenty four तक थ्री तक की अंतरदशा देखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद अंतरदशा आएगी मार्स की। तो मार्स जो मैंने वहां पर निकाले थे उन प्लेनेट्स में मार्स आता नहीं है। जो प्लेनेट क्वालिफाई कर रहे हैं वो देखिए, मरकरी, जुपिटर, वीनस और राहु, इन चारों की ही आपको अंतरदशाएं देखनी है। बाकी की अंतरदशाएं देखने की जरूरत नहीं है, महादशा को कंसीडर नहीं करेंगे। तो अंतरदशा मार्स क्वालिफाई नहीं करती, मगर राहु क्वालिफाई कर जाती है। वीनस राहु अंतरदशा क्वालिफाई करती है, वो पाँच छः दो हज़ार सत्ताईस तक है, चार पाँच छः दो हज़ार चौबीस तक, इन तीन साल के पीरियड में नेटिव की marriage हो सकती है। अब वीनस राहु की अंतरदशा के अंदर हम प्रत्यंतर दशा की टेबल पर चले जाते हैं। तो पहली प्रत्यंतर दशा राहु की है सत्रह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक, तो ये प्रत्यंतर दशा भी क्वालिफाई करती है। राहु की अंतरदशा में राहु की प्रत्यंतर दशा marriage के लिए क्वालिफाई करती है, क्योंकि ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि आपकी अंतरदशा और प्रत्यंतर दशा रिपीट हो सकती है। ध्यान से सुनिएगा फिर से, मगर प्रत्यंतर दशा और सूक्ष्म दशा रिपीट नहीं हो सकती। सेम ही प्लेनेट की अंतरदशा में उसी की प्रत्यंतर दशा में marriage हो सकती है, मगर जो तीसरी दशा आएगी सूक्ष्म दशा वो सेम नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से एक अंतरदशा है, प्रत्यंतर दशा दूसरे किसी प्लेनेट की है, तो सूक्ष्म दशा उसी प्लेनेट की नहीं हो सकती।
अंतरदशा और प्रत्यांतर दशा रिपीट हो सकती है, मगर प्रत्यांतर दशा और सूक्ष्म दशा रिपीट नहीं हो सकती। तो मैंने इसको पिन पॉइंट किया वीनस राहु राहु सत्रह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक है। अब इस राहु की प्रत्यंतर दशा के अंदर मैं सूक्ष्म दशाओं को लगाऊँगा। तो पहली सूक्ष्म दशा राहु की है, वो क्वालिफाई नहीं करती। दूसरी सूक्ष्म दशा जुपिटर की आ रही है राहु के अंदर, ये क्वालिफाई करती है वैसे, मगर मैंने इसको कंसिडर इसलिए नहीं किया इस वक्त पर जब जुपिटर की दशा चल रही है तो मैं देखता हूँ कि यहाँ पर ट्रांजिट की कंडीशंस किस तरीके से सेटिस्फाई कर रही है या नहीं कर रही है, उसे मैं देखूँगा और अभी मैं बताऊँगा आपको। नेक्स्ट आपकी सैटर्न की क्वालिफाई नहीं करती है, एक तो ये आपकी सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर रही है, सैटर्न के बाद फिर मरकरी की भी सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर रही है नौ नौ दो हज़ार चौबीस तक, और मरकरी के बाद फिर वीनस की भी सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर रही है सोलह दस दो हज़ार चौबीस तक। तो ये वाली आपकी ये सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर रही है, तो नेटिव की marriage इस टाइम पर हो सकती है। ये भी सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर रही है, नेटिव की marriage इस टाइम पर हो सकती है, और ये भी सूक्ष्म दशा क्वालिफाई कर सक कर रही है, तो नेटिव की marriage इस पर भी हो सकती है। तो नीचे मैंने लिखा है AD of Rahu five six two thousand twenty four से five six two thousand twenty seven तक है। जो आपकी सूक्ष्म दशाएँ क्वालिफाई कर रही हैं वो Rahu Rahu Jupiter, Rahu Rahu Mercury and Rahu Rahu Venus ये क्वालिफाई कर रही है। अब इनमें किसकी दशा के अंदर नेटिव की marriage होगी, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, देखिए ये मैंने वही चीज को लिख दिया है। अंतरदशा ऑफ राहु पाँच छः दो हज़ार चौबीस से पाँच छः दो हज़ार सत्ताईस तक है। मैंने इनकी marriage को पिन पॉइंट किया है राहु राहु वीनस की दशा के अंदर। मैंने जुपिटर और मरकरी को <clears throat> नहीं कंसिडर किया है, वो मैं भी आपको रीजन बता दूँगा, क्योंकि मैं केवल विंशोत्तरी दशा के बेस पर टाइम नहीं करता, मैं साथ में टाइम करने की कोशिश करता हूँ कि इवेंट को टाइम किया जाए और भी दशाओं को लेकर, और दशाओं लाइक मैं Jaimini भी यहाँ पर लगाऊँगा, और जो दोनों दशाओं में जो कॉमन पीरियड आ रहा है उस टाइम पर मैं इसको टाइम करने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं, और ट्रांजिट को भी मैं यहाँ पर कंसिडर करूंगा। तो ट्रांजिट को भी कंसिडर करने की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे ये जो मैंने पीरियड पिन पॉइंट किया है वो राहु राहु वीनस किया है 19 सितंबर से 16/10/2024। इस पीरियड को मैंने पिछले को क्यों नहीं कंसिडर किया उसका मैं रीज़न अभी आपके सामने बता देता हूँ। ये पीरियड आ रहा था राहु राहु जुपिटर का, आप ध्यान से देखें राहु राहु जुपिटर है आपका 30 जून से 21 जुलाई के बीच में। इसके बाद राहु राहु मरकरी है वो है आपका 16 अगस्त से लेके और 9 सितंबर तक। तो जो 16 अगस्त से लेकर 9 सितंबर तक है और ये वाला पीरियड है, इसमें मैक्सिमम पीरियड वो है जिसमें marriage हो ही नहीं सकती।
देव आपके शयन में चले जाते हैं, देव सो जाते हैं। तो जब देव सो जाते हैं तो उस टाइम पर किसी का भी हम यदि टाइमिंग कर रहे हैं marriage की तो उसका कोई यूज़ नहीं है। हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से सोते हुए देवों में marriage नेटिव की हो नहीं सकती। तो आपको वो पॉइंट टाइम डिसाइड करना पड़ेगा जिसके आसपास marriage हो सकती है। इस टाइम पर marriage होने की ना ही marriage फिक्स होने की कोई चांसेस होते नहीं है। marriage जो फिक्स करते हैं, कोई भी आपके शुभ कार्य करते हैं, वो आपकी नवरात्रियों के आसपास हम शुरू करते हैं और marriage नवंबर दिसंबर के मंथ में जनरली होती है। तो कभी भी marriage की जो timing है वो जुलाई पंद्रह के बाद और आपका अगस्त सितंबर में करने का कोई यूज़ नहीं है। एक तो मैंने ये रीज़न लिया कि मैंने इसको टाइम नहीं किया उस समय पर। मैं आपको पूरा रीज़न बता रहा हूँ कौन कौन से चीज़ों को कंसीडर मैं कर रहा हूँ। केवल दशा और अंतरदशाओं को ही कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, इस चीज़ को भी कंसीडर करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मैरिजेबल टाइम भी तो होना चाहिए, यदि मैरिजेबल टाइम नहीं है तो फिर उस टाइम पर हम टाइम कर देते हैं तो उसका कोई यूज़ नहीं है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा इसको मैंने क्यों नहीं लिया है। मैंने 19 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर तक का पीरियड क्यों कंसीडर कर लिया, फिर उस टाइम भी नहीं marriage हो सकती, मगर उस टाइम फिक्स हो सकती है। उसके जस्ट बाद नवंबर में marriage होना शुरू हो जाती है, दिसंबर में marriage होना शुरू हो जाती है। तो उसके नियरेस्ट जो मुझे पीरियड मिला उसको मैंने पिन पॉइंट यहाँ पर कर लिया है। मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ क्यों किया है। अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पर जो Jaimini दशाओं को। मैंने Jaimini यहाँ पर देखिए दारा कारक को मार्क किया हुआ है, सैटर्न यहाँ पर दारा कारक है, उपपद को मार्क किया हुआ है इस कुंडली के अंदर, आप देख लीजिएगा। सेवेंथ पद को मार्क किया हुआ है इस कुंडली के अंदर, दारा कारक नवांश को मार्क किया हुआ है। ये क्या होते हैं ऑलरेडी मेरी Jaimini सीरीज आप देख सकते हो, वहां पर आपको पता चल जाएगा। दारा कारक वो प्लेनेट होता है जिसकी डिग्री सबसे कम होती है। अब इसकी Jaimini में जो दशा है ये मैंने मैन्युअली कैलकुलेट की है, ऐप वगैरह में उतनी एक्यूरेट नहीं होती। इक्कीस छः दो हज़ार चौबीस से इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस के बीच में पाइसेस एंड लिब्रा की दशा चल रही है। मीन राशि और लिब्रा मतलब तुला की दशा चल रही है। तो आप देखिए बिल्कुल सटीक बैठती है मीन राशि, यहाँ पर ये बारह साइन है, उसके अंदर दारा कारक जिस भाव के अंदर बैठा है उसकी दशा है, और तुला के अंदर सेवेंथ पद है। तो दोनों ही दशा और अंतरदशा marriage के लिए परफेक्ट है। इससे बेटर Jaimini में कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन सकता। सेवेंथ पद की भी अंतरदशा चल रही है और आपके दारा कारक जिस भाव के अंदर है उसकी महादशा चल रही है। तो ये पीरियड आपका Jaimini के हिसाब से भी इसको क्वालिफाई करता है। तो वही कॉमन पीरियड आ गया देखिए ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई से लेके ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 2024, जो हम विंशोत्तरी में भी देख रहे थे वो भी करीब करीब यही पीरियड आ रहा है। यदि मैं इसे भी कंसीडर कर लेता हूँ तो ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई के आसपास है। राहु राहु मरकरी को भी कंसीडर कर लेता हूँ तो सितंबर 24 के आसपास है, और राहु राहु वीनस को भी कंसीडर कर लेता हूँ तो सोलह दस दो हज़ार चौबीस तक है। तो दोनों में सेम कॉमन पीरियड आ रहा है।
मैंने ये क्यों पीरियड लिया है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। ये पीरियड मैंने देश काल पात्र के हिसाब से लिया है कि यही मैं कुंडली किसी फॉरेनर की देख रहा होता तो मैं बता देता, कोई दिक्कत नहीं है, उस टाइम marriage हो जाएगी, सबसे अर्ली पीरियड को ले लेता। मैंने इसको सबसे बाद वाले पीरियड को इसीलिए लिया है क्योंकि उसके बाद marriage होना पॉसिबल है, तो मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब ट्रांजिट की कंडीशन देखते हैं क्या वो सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं नेटिव की। तो ट्रांजिट में हमें मालूम है कि उस वक्त पर 2024 अक्टूबर के आसपास सैटर्न 11 साइन में ट्रांजिट कर रहे हैं। Saturn is transiting in 11 sign. तो 11 साइन ये रहा, यहाँ से वो ट्रांजिट करेगा। तो ध्यान से देखिए वो अपनी दसवीं दृष्टि से सेवेंथ लॉर्ड को एस्पेक्ट कर रहे हैं। ये सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर है, इससे दसवीं दृष्टि में उल्टा गिन रहा हूँ, बारह, ग्यारह और दस, दसवीं दृष्टि से सेवेंथ लॉर्ड को एस्पेक्ट कर रहा है। तो ट्रांजिट में कंडीशन को सैटर्न फुलफिल कर रहा है। जुपिटर टू साइन में ट्रांजिट कर रहा होगा, ये टू साइन रहा, तो जुपिटर भी टू साइन से एक्चुअली फर्दर वो आपका सेवेंथ लॉर्ड जुपिटर को एस्पेक्ट कर रहा है। जुपिटर टू साइन से सेवेंथ लॉर्ड को एस्पेक्ट कर रहा है, डबल ट्रांजिट की कंडीशन सेटिस्फाई होगी। अब मंथ भी मैं निकालता हूं, ये भी एक मेरा रीजन है, इस पॉइंट को मैंने पिन पॉइंट किया है। मंथ क्या होगा कि इस टाइम पर ये ट्रांजिट कर जाएगा, सूर्य एट साइन में चला जाएगा आपका। अक्टूबर आते आते पंद्रह अक्टूबर के आसपास ये एट साइन में चला जाएगा, तो एट साइन में जाता ही ये भी सेवेंथ लॉर्ड के ऊपर ट्रांजिट करेगा। तो वो मंथ भी पता चल गया आपको, एट साइन के अंदर ही आएगा। तो सितंबर अक्टूबर के मंथ में ही वो एट साइन के अंदर होता है जुपिटर, उन्नीस सितंबर से लेके, और इस पूरे पीरियड में जुपिटर वो सॉरी सूर्य एट साइन के अंदर होगा। तो देखिए आपके तीनों सेवेंथ लॉर्ड को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, सैटर्न भी सेवेंथ लॉर्ड को इन्फ्लुएंस कर रहा है, जुपिटर भी सेवेंथ लॉर्ड को इन्फ्लुएंस कर रहा है, और आपका सन भी सेवेंथ लॉर्ड को इन्फ्लुएंस कर रहा है। यदि मैं मार्स को भी ट्रांजिट में देखता हूं तो मार्स लग्न थ्री साइन में उस टाइम पर ट्रांजिट कर रहा होगा और थ्री साइन से वो सेवेंथ हाउस को एस्पेक्ट कर रहा होगा, तो मार्स भी इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। तो ट्रांजिट की सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है at end of September. Transit की कंडीशन उससे अर्ली भी मगर फुलफिल हो रही है, मगर मैंने यहाँ पे सन को सबसे ज़्यादा ध्यान दिया है। इससे आप ध्यान कर सकते हो कि मैंने सितंबर अक्टूबर का पीरियड क्यों लिया है, क्योंकि सैटर्न और जुपिटर तो इनको पहले भी ट्रांजिट की कंडीशन को सेटिस्फाई करने लग जाएंगे, मई मंथ ऑनवर्ड सेटिस्फाई करेंगे, मगर सूर्य उसको सेटिस्फाई नहीं करेगा। सूर्य तभी सेटिस्फाई करेगा जब वो या तो थ्री साइन में है या फिर वो आपका एट या नाइन साइन में है। तो सूर्य जब एट साइन में आया उस टाइम को मैंने पिन पॉइंट कर लिया। फर्दर एक के एन राव सर का एक कंसेप्ट है कि जब भी किसी नेटिव की marriage होती है तो वो दारा कारक को सैटर्न ट्रांजिट में इन्फ्लुएंस करता है। यहाँ पे सैटर्न ट्रांजिट में अक्टूबर नवंबर में इलेवन साइन में था, दारा कारक ट्वेल्व साइन में है, तो मार्च 2025 में वो ट्वेल्व साइन में चला जाएगा, तब वो आपका दारा कारक के ऊपर ट्रांजिट करने लग जाएगा। तो सैटर्न और जुपिटर के केस में वो इन्फ्लुएंस किसी भी को सैटर्न छः महीने पहले या छः महीने बाद तक इन्फ्लुएंस कर सकता है किसी भी भाव को, और जुपिटर वन मंथ पहले और वन मंथ बाद तक इन्फ्लुएंस कर सकता है किसी भी भाव को। उस कंडीशन को कंसीडर करके चल रहा हूँ। फर्दर सैटर्न इन ट्रांजिट देखिए, यहाँ पर मैं सैटर्न को ट्रांजिट में देखता हूँ, ये एक मैं और कॉम्बिनेशन लगा रहा हूँ, वो नेटल मार्स को और नेटल जुपिटर दोनों को इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो ये एक और कंडीशन होती है, यदि Saturn in transit natal Mars और नेटल जुपिटर में से किसी एक को यदि इन्फ्लुएंस करे तभी भी marriage हो जाती है, दोनों को इन्फ्लुएंस करे तभी भी marriage हो जाती है। तो मैंने सभी तरीके की आपकी दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, विंशोत्तरी लगाई और Jaimini लगाई और ट्रांजिट की कंडीशन लगाई और सूर्य से मैंने मंथ डिसाइड किया किस मंथ में marriage होगी नेटिव की, और उसके बेसिस पर मैंने यहाँ पर आपके सामने जो टाइम पिन पॉइंट किया नेटिव का, वो marriage ये फिक्स हो जाएगी, कोई बात हो जाएगी जो कि आपकी आगे चल के बनने वाली है पक्का, कोई न कोई आपका रिचुअल हो जाएंगे इस 19 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर के आसपास इस नेटिव की marriage फिक्स होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। अभी मैं इसको आपके सामने KP astrology से भी प्रेजेंट करूंगा। जो लोग KP astrology बिल्कुल नहीं जानते उन्हें भी मैं सिखाने की कोशिश करूंगा। आप वीडियो को एंड तक देखिए, आप जरूर KP astrology यहाँ पर सीख कर जाएंगे, ऐसा मेरा बिलीव है कि आप जरूर सीख जाएंगे। तो यहाँ पर हम केपी पर आ जाते हैं। ये KP astrology में हमें तीन टेबल चाहिए होती हैं, वो आप किसी भी मोबाइल ऐप पे जा सकते हैं। तो ये टेबल आप निकाल लीजिए। एक कस्प टेबल होती है, एक प्लानेट के सिग्निफिकेशंस की टेबल होती है, और वो सॉरी प्लानेट के आपके सब लॉर्ड और नक्षत्र लॉर्ड, स्टार लॉर्ड वगैरह की टेबल होती है, और एक प्लेनेट सिग्निफिकेशन की टेबल होती है। ये तीन टेबल हमको लेनी होती है KP astrology में, इसके अलावा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले प्रॉमिस बताऊंगा मैं केपी के थ्रू कि इस नेटिव की कुंडली के अंदर marriage का प्रॉमिस है कि नहीं। प्रॉमिस देखने का देखिए बड़ा आसान तरीका है। आप कस्ब वाली टेबल में सेवेंथ हाउस पे चले जाएं, सेवन लिखा हुआ है। सेवेंथ हाउस का जो सब लॉर्ड है इसको हम कस्पल सब लॉर्ड बोलते हैं। ये जुपिटर है, इसे नोट कर लें। तो सेवेंथ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड जुपिटर है, उसको मैंने नोट कर लिया। अब आप प्लेनेट वाली टेबल में जाएंगे दूसरे नंबर पर, एक एक स्टेप को ध्यान से समझें। जो ये जुपिटर यहाँ पे लिखा हुआ है इसके आप सब लॉर्ड और नक्षत्र लॉर्ड को नोट करें। जुपिटर के सब लॉर्ड और नक्षत्र लॉर्ड को यहाँ से लें। जुपिटर का सब लॉर्ड राहु है और नक्षत्र लॉर्ड सैटर्न है, ये देख लीजिए आपको दिख रहा होगा। तो मैंने राहु और सैटर्न नोट कर लिए हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, सेवेंथ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड नोट किया, वो जुपिटर था। अब जुपिटर का मैंने यहाँ पर प्लेनेट टेबल से सब लॉर्ड जुपिटर का और उसका नक्षत्र लॉर्ड ये नोट कर लिए हैं, राहु और सैटर्न। ये तीन प्लेनेट आ गए मेरे पास, जुपिटर, राहु और सैटर्न। मैं प्रॉमिस देख रहा हूँ। अब जाना है आपको प्लेनेट सिग्निफिकेशन टेबल के अंदर। तो जुपिटर के आगे जो जिन जिन हाउसेस को सिग्निफाई कर रहा है उन्हें नोट कर लें। छः सात आठ नौ दस, ये लिख दिया मैंने छः सात आठ नौ दस।
फिर राहु जिन जिन हाउसेस को सिग्निफाई कर रहा है वो नोट कर लें, फाइव को कर रहा है, फाइव लिख दिया। इसके बाद सैटर्न जिन जिन हाउसेस को सिग्निफाई कर रहा है वो नोट कर लें, छः सात आठ नौ दस ये लिख दिया मैंने। अब इन तीनों में जो जो भी हाउसेज आ रहे हैं उन सभी को एक साथ लिख देते हैं, तो वो आते हैं पाँच छः सात आठ नौ दस। marriage के लिए जो रेलिवेंट हाउसेज हैं वो होते हैं second, seventh and eleventh in KP astrology. उनमें से यदि कोई भी भाव, ये स्क्रिप्ट होगी एक्चुअली इसकी सेवेंथ हाउस की, इनमें से यदि कोई भी भाव यहाँ पर आ रहा है, एक भी भाव आ रहा है तो नेटिव की marriage हो जाएगी, promise is there. Seventh house appear हो रहा है, इसका मतलब इस कुंडली के अंदर marriage का प्रॉमिस है, तो KP astrology के हिसाब से इस नेटिव की marriage होगी। अब जो करंट दशाओं को जिनको मैंने कंसीडर किया था, महादशा और अंतरदशा को यहाँ पर लेंगे। Parashari में मैंने अंतरदशा, प्रत्यंतरदशा और सूक्ष्म दशा को लिया था, केपी में महादशा और अंतरदशा को लेंगे। तो जिस टाइम को मैंने पिन पॉइंट किया था उस टाइम ये दशा चल रही थी महादशा वीनस की और अंतरदशा राहु की थी। तो वीनस की महादशा में, राहु की अंतरदशा में नेटिव की marriage हो सकती है या नहीं। आप प्रत्यंतर दशा भी ले सकते हो, मैंने यहाँ पर लेकर नहीं दिखाया है, वीडियो बहुत लेंदी हो जाता, फिर भी मैं इसको करने की कोशिश कर रहा हूँ कि वीनस की महादशा और राहु की अंतरदशा में marriage होगी कि नहीं। अब वीनस की महादशा में देखने का तरीका क्या है, वही तरीका है, आप वीनस को लीजिए प्लेनेट वाली टेबल में, उसके सब लॉर्ड और नक्षत्र लॉर्ड को नोट कर लीजिए। नक्षत्र लॉर्ड मून है और सब लॉर्ड मरकरी है, तो मैंने यहाँ पे लिखा वीनस, नक्षत्र लॉर्ड मून और सब लॉर्ड मरकरी। जिसकी महादशा चल रही है उसको हम देखना चाहते हैं उस महादशा में marriage भी होगी कि नहीं, प्रॉमिस है या नहीं महादशा में। यदि महादशा में प्रॉमिस नहीं है तो marriage नहीं हो सकती, फिर अंतरदशा देखने की जरूरत नहीं है। यदि महादशा में भी प्रॉमिस है तो फिर हम अंतरदशा देखेंगे, उसमें भी प्रॉमिस है तो marriage हो जाएगी। तो महादशा में देखिए वीनस यहाँ पे लिखा, उसके सिग्निफिकेशन प्लेनेट सिग्निफिकेशन टेबल से लिखे दो पाँच दस बारह, दो पाँच दस बारह। इसका जो नक्षत्र लॉर्ड है वीनस का वो मून है, <clears throat> तो मून को भी नोट कर लिया एक दो चार दस बारह ये लिखा मैंने। उसका सब लॉर्ड है आपका मरकरी, तो मरकरी को भी हम नोट करेंगे तो ये मरकरी आ गया एक दो चार दस बारह। फर्दर हम इसकी स्क्रिप्ट तैयार करेंगे, इन सभी को लिख लेंगे जो भी भाव आ रहे हैं, तो वो आ रहे हैं एक दो चार पाँच दस बारह। तो marriage से रिलेटेड यहाँ पे सेकंड हाउस हो गया। marriage से रिलेटेड हाउस होते हैं केपी में सेकंड, सेवेंथ एंड इलेवेंथ। तो ये सेकंड हाउस आ रहा है, इसका मतलब ये दशा marriage कराने में कैपेबल है। अब मैं अंतरदशा को देखूँगा, उस टाइम अंतरदशा थी राहु की, तो वही टेक्निक अप्लाई करेंगे। यहाँ पर राहु को ले लेंगे, राहु नोट करेंगे, उसका नक्षत्र लॉर्ड भी राहु है और सब लॉर्ड जुपिटर है, इन तीनों को नोट कर लेंगे। तो राहु, उसका नक्षत्र लॉर्ड राहु और सब लॉर्ड जुपिटर। इस टेबल से हम देखेंगे राहु किन किन हाउसेस का सिग्निफाई कर रहा है। फिफ्थ हाउस, नक्षत्र लॉर्ड भी फिफ्थ हाउस है, और जो सब लॉर्ड है जुपिटर, वो सिग्निफाई कर रहा है छः सात आठ नौ दस ग्यारह, छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अब इन सबको कलेक्टिवली लिख देंगे तो ये आ जाएगा पाँच छः सात आठ नौ दस दस, ग्यारह नहीं है सॉरी। तो सेवेंथ हाउस यहाँ पे भी आ रहा है देखिए। तो अंतरदशा लॉर्ड भी इस marriage के प्रॉमिस को जस्टिफाई कर रहा है। इसमें एक और खास बात है केपी के हिसाब से, जो कस्पल सब लॉर्ड में फिफ्थ हाउस आ रहा है, दशा में भी फिफ्थ हाउस आ रहा है और अंतरदशा के अंदर भी फिफ्थ हाउस आ रहा है। यदि सेवेंथ के साथ फिफ्थ का कॉम्बिनेशन है तो वो लव marriage का कॉम्बिनेशन भी हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको इनिशियली चार्ट में भी बताया था कि नेटिव की लव marriage के कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं, जो मैंने स्टार्टिंग में यहाँ पर आपको एक कॉम्बिनेशन यहाँ पे एक्सप्लेन किया था कि फिफ्थ एंड सेवेंथ लॉर्ड एक दूसरे को एस्पेक्ट कर रहे हैं, ऐसे ही सेवेंथ एंड नाइन्थ लॉर्ड भी म्यूचुअल एस्पेक्ट करते हैं। तो किसी तरीके की आपकी नॉन पर्सन से marriage हो सकती है नेटिव की। अनकन्वेंशनल marriage भी यहाँ पे अपीयर हो रही है डी नाइन चार्ट के अंदर। राहु केतु एक्सिस है और उस पर मून और वीनस दोनों प्लेस्ड हैं, मून और वीनस दोनों प्लेस्ड हैं। इसकी जो डी नाइन चार्ट में आपके marriage के प्रॉमिस के लिए एक और मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ। किसी भी नेटिव की यदि डी नाइन चार्ट के केंद्रों में यदि शुभ ग्रह बैठे हों तो उसकी इजीली marriage हो जाती है। तो यहाँ पर दो दो शुभ ग्रह बैठे हुए हैं, moon and Venus. At least Venus तो शुभ ग्रह ही है और राहु केतु एक्सिस पर हैं दोनों ही। तो मून और वीनस का जो कॉम्बिनेशन है वो भी लव marriage को इंडिकेट करता है। ये दोनों सॉफ्ट प्लेनेट हैं। तो यहाँ पे इस नेटिव की लव marriage या अपनी चॉइस से भी marriage हो सकती है। तो इस तरीके से हमने नेटिव की marriage को टाइम किया। इसके टाइम तीन अलग अलग आ रहे थे, मैंने उसको सितंबर अक्टूबर क्यों पिन पॉइंट किया, क्योंकि सितंबर अक्टूबर में एक तो मून जो सूर्य का ट्रांजिट है वो उस मंथ को जस्टिफाई कर रहा है, इस तरीके से लिया। और मैंने इसलिए भी लिया है कि सितंबर अक्टूबर के आसपास रिश्ते होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि marriage का सीजन नवंबर दिसंबर में शुरू होता है। यदि हम जुलाई और अगस्त के टाइम पर marriage फिक्सिंग करें तो उसके आसपास कोई marriage होती नहीं है, इसलिए उस टाइम को मैंने यहाँ पर अवॉइड किया है। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको जैसा भी लगे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। आपको क्या नया सीखने को मिला वो भी जरूर बताएँ। नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री राम।